जैसानिराम, नमस्कार, मैं ब्रिज मोहन सूरी, मोटिवेशनल स्पीकर, साइंग रन्त राइटर, रेड़ बुक एक्सपर्ट, स्वागत कर रहा हूँ आपके इस चैनल में, चैनल जिसका नाम ब्रिज मोहन सूरी है, उसमें आपका स्वागत है, आज हम एक नया वीडियो लेकर हाजिर हैं, और इच्छा करते हैं, आशा करते हैं, कि आप बहुत प्रेम के साथ इसे देखेंगे, और दूसरे लोगों को भी शेयर करेंगे, ताकि लोग इसको देखकर फायदा ले सकें, त आज का नया विश है, आज का जो ये टोटका है, ये बहुत लाब देता है, आप जानते हैं, मैं प्रति दिन एक उपाये बताता हूं, ये उपाये आपकी कोई भी राशी है, आपका कोई भी ग्रह है, आप कर सकते हैं, यानि किसी पर कौन सी राशी चल रही है, किसी पर कौ कौन सा ग्रह चल रहा है कौन सी महादशा चल रही है कौन सी अंत्रदशा चल रही है इसका कोई विचार नहीं है यह जो मैंने उपाए बनाए होते हैं यह गोच्र राशी ग्रहों को देखते हुए सयुक्त रूप से बनाए होते हैं जो आपको लाब देते हैं आपके ध्यातम करे कि मैं जो यह उपाय करने जा रही हूं या करने जा रहा हूं इसका फल फला फला व्यक्ति को मिले या मेरे पूरे परिवार को मिले और फिर जल्ल से जमीन पर गिरा दें तो इसका लाब पूरे परिवार को मिलेगा यानि यह ऐसे टोटकी हैं ऐसे उपाये हैं जो आपका बहुत उधार कर सकते हैं, इनको आम मत समझिए, मैं प्रती दिन बता रहा हूँ, प्रती दिन मेहनत करता हूँ आप लोगों के लिए, मेरी इच्छा ये है कि आपके घर में बहुत सरा धन आए, मेरी इच्छा ये है कि यदि आपके पती, आपका बेटा, आपकी माँ, आपके पिता कोई भी आपसे नराज है तो मिलन हो जाए मैं ये चाहता हूँ आपका करजा उतर जाए मैं ये चाहता हूँ आपका अपना मकान हो मैं ये चाहता हूँ कि कोई भी दुख आपके पास ना आए तो इसलिए नए नए टोटके नए नए उपाय डूंड कर लाता रहता हूं तो आप कीजिए दिल से कीजिए वैसे आपको पता दू कि यदि कोई प्रबल समस्या हो जैसे कुछ लोगों के बच्चा नहीं होता है क्यों नहीं होता है अब जनम कुणली में यदि पांचवे घर में राहू बैठे हैं और बहुत शक्ती लेकर बैठे हैं तो बेटे की प्रबलम आएगी प्रंतु उसका उपाय क्या है पती पतनी की दुबारा शादी करवा दीजिए बच्चा हो जाएगा आप सभी मत करना शुरू कर देना ये ये देखना पड़ता है जनम पत्री में अलग अलग उपाय होते हैं तो जनम पत्री में परतेक समस्या का हल चिपा हुआ है सिरफ डूढने की वशक्ता है हम डूढते हैं फिर आपको हल बताते हैं कहीं बर होता है आप विदेश गए वहां काम्याब नहीं हो रहे हैं परन्तु जैसे ही योग एक्टिवेट हुआ आप काम्याब हो गए तो ये सब कुछ जनम पत्री में होता है परन्तु ये जो टोटके हैं बहुत एहम होते हैं इनको कीजिए जितना कर सकते हैं कीजिए किसी दिन नहीं भी कर पाते तो कोई प्रॉबलम नहीं है परन्तु कोशिश कीजिए प्रती दिन कीजिए और यादा से यादा शेयर भी कीजिए जैसे चक्रवती व्याज होते हैं मूल दन फिर उसके उपर व्याज लगता है तो इस प्रकार आप लाब ले सकते हैं 16 दिसंबर 2018 का उपाय बताने जा रहा हूँ आज धनुराशी में सूर्य प्रवेश कर रहे हैं जहां पहले से ही शनी है गोचर में ये बहुत भड़ा परिवर्तन है जो आपको परभावित कर सकता है तो यहां पर मैं एक उपाय बता रहा हूँ इसको अवश्य कीजिए क्योंकि आज यहे उपाय किया जाना अतीवश्यक है एक तो आप गुड का दान अवश्य करें 800 ग्राम गुड का दान करें और दूसरा काले मा की दाल सरसों का तेल लोहे का कील नारियल और काला कपड़ा यह पांच वस्तुएं शनी मंदिर में चड़ा दे यदि आपके नजदीक शनी मंदिर नहीं है तो यह वस्तुएं जाल परवाह कर सकते हैं या किसी गरीब को भी दे सकते हैं यह वश्य कीजिएगा क्योंकि जिस तरहें का सयोग यहां पर बन रहा है वह आपके परिवार को आपको कस्ट दे सकता है और हमने इन कस्टों से बचना है तो यह उपाय करने से हम बच जाएंगे हमारा नुकसान नहीं होगा इसी के साथ मुझे इजाज़त दीजिए मैं ब्रिज मौन सूरी आप से इजाज़त चाहता हूँ यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो शेर कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा क्योंकि सब्सक्राइब करने से यह वीडियो आपको आगे भी मिलते रहेंगे जब आप सब्सक्राइब कर देते हैं हमारा चैनल और साथ में एक बेल का बटन आता है उसको भी दबा देते हैं एक बार ही करना होता है तो हमारे वीडियो की नोटिफकेशन आपको लगातार मिलती रहती है यदि आप कोई सवाल करना चाहते हैं तो वटसेब पर कर सकते हैं परंतु जवाब आपको पांच ये छे दिन के बाद ही मिलेगा यदि आप जनमपत्री दिखाना चाहते हैं तो आप वटसेब पर पूछ सकते हैं इसके लिए हम फीस लेते हैं जो हम गریबों के कारेों में इस्तेमाल करते हैं ध्यान रखिएगा कि जब आप जनम पत्री भेजते हैं तो हम देखते हैं यदि उसमें कोई योग है तो समय लग जाता है यदि योग नहीं है तो फिर इमीजेटली उसका हम आपको बता देते हैं परन्तु यदि योग है तो अच्छे ढंग से देखकर ही बताते हैं हैं कि हमारी जनम पत्री में बहुत सरे ग्रह होते हैं आप ये भी जानते हैं कि हमारी जनम पत्री में बहुत सरे योग होते हैं आपने देखा होगा बहुत सरे लोगों को बच्चा नहीं होता है बहुत सरे लोगों का काम नहीं चलता है बहुत सरे लोगों को करजा रहता है रोगी रहते हैं क्यों रहते हैं इन सब का समादान हमारी जनम पत्री में होता है जब हम जनम पत्री देखकर उपाई डूनते हैं और आप लोग उपाईओं को करते हैं तो पूरी तरह से सब कुछ ठीक होने लगता है किसी तरह का कोई दुख नहीं रहता है तो आप मैं इजा आज़त देजिए नमस्कार खुश रहिए और अपना द्यान रखे